Hello Everyone, आप सभी का हमारे इस क्लास में स्वागत है। आज की हमारी क्लास है class 8 के लिए मैथ की और चैप्टर का नाम है varg samikaran. आज हम varg samikaran के सवालों को ही हल करना सीखेंगे। इससे पहले हमारी एक वीडियो इस चैप्टर पर आ चुकी है जिसमें हमने छोटे टाइप के जो varg samikaran होते हैं उन्हें हल करना सिखाया है। आज की वीडियो में जो हमारे varg samikaran हैं वो मुख्यतः Madhya pad gunankhand पर आधारित हैं, क्योंकि Madhya pad gunankhand से हम जिन समीकरणों को हल करते हैं वे भी varg samikaran ही होते हैं। तो इन समीकरणों को कैसे हल करते हैं इसकी वीडियो हम एक पहले बना चुके हैं, वो आपको बीजीय व्यंजक और गुणनखंड जब वाला जो चैप्टर है class 8 का उसमें मिल जाएगी। और इस चैप्टर में ये सवाल दोबारा से हैं तो हम दोबारा से आपको समझा रहे हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, हम उत्तर की जांच भी करेंगे, सब सवालों की नहीं करेंगे, एक दो की करेंगे बस। पहला है x की घात दो प्लस सात एक्स बराबर चौवालीस, इसके हमें गुणनखंड करने हैं। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो चौवालीस को इधर पक्षांतर करके ले आएंगे, तो हो जाएगा x की घात दो प्लस सात एक्स माइनस चौवालीस और बराबर जीरो। ठीक है, तो समीकरण में क्या है, राइट साइड में जीरो या कोई पद होना चाहिए। समीकरण में दो पक्ष होते हैं, दायां पक्ष और बायां पक्ष। ठीक है, इसकी सहायता से ही हम मान निकालेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसके गुणनखंड करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा जो मैं बताऊं। सबसे पहले शुरू वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या को मिलाकर जो चिन्ह लगेगा वो लिख लीजिए। तो शुरू वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या को मिलाकर लगेगा हमारा प्लस और माइनस, यानी कि माइनस, और एक निशान लगा लीजिए गुणा का। ठीक है, सबसे पहले ये दो निशान आपको लगा लेने हैं, एक x की घात दो वाला पद और एक अचर पद। ये नहीं कि शुरू वाली आखिर वाली, पहले बात तो समीकरण हमारा इस रूप में होना चाहिए, पहले x की घात दो वाला पद, फिर x वाला पद और फिर अचर पद। इस रूप में जब हमारा समीकरण होगा उसके बाद ही हम हल करेंगे। अगर वो समीकरण इधर उधर दे रखी संख्याएं तो इस रूप में लिख लेते हैं हम, पहले x की घात दो वाला पद, फिर x वाला और फिर अचर पद। उसके बाद ये करना है प्लस शुरू वाली संख्या का जो चिन्ह है और लास्ट वाली संख्या का जो चिन्ह है उन दोनों चिन्हों को मिलाओ, वो लगा लो, एक गुणा का निशान लगा लो। इस, इस चिन्ह के सामने बीच वाली संख्या जो है उसे लिख लो और इसके सामने इसकी और इसकी गुणा कर दो, यानी कि चौवालीस की और x की घात दो की नहीं, इसके गुणांक की, मतलब एक माना जाएगा, यानी कि चौवालीस। इतना काम आपको करना है। इसके बाद आपको ऐसी दो संख्याएं सोचनी है जो घटा के सात आ जाए और गुणा करके चौवालीस आ जाए, और पता हमें चलेगी इस गुणा वाले पद से ही। ऐसी कौन सी संख्या गुणा करके चौवालीस आता है जी, ग्यारह चौक चौवालीस होता है, और ग्यारह और चार को घटा दे तो सात भी आ जाएगा। तो वो दो संख्याएं हमारी जो है वो हम यहाँ लिख देंगे, ग्यारह माइनस चार और ग्यारह गुणा चार। और मेनली हमें इस पद की जगह उसे लिखना है, सात की जगह ग्यारह माइनस चार। तो ये हो जाएगा x की घात दो प्लस ग्यारह माइनस चार एक्स और माइनस चौवालीस बराबर जीरो। ठीक है, अब इस x की अंदर गुणा कर देंगे दोनों में, एक्स की घात दो प्लस ग्यारह एक्स माइनस चार एक्स माइनस चौवालीस बराबर ज़ीरो। अब शुरू के दो में से एक्स कॉमन, बाद के दो में से चार कॉमन आ रहा है, तो इसमें से एक्स कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा एक्स प्लस ग्यारह, और यहाँ से चार कॉमन माइनस का कॉमन लेंगे तो अंदर दोनों प्लस हो जाएंगी और बराबर जीरो। इन दोनों ब्रैकेट्स में सेम डिजिट आनी चाहिए। जब हम कॉमन लेने के बाद देखेंगे तो दोनों ब्रैकेट्स में सेम डिजिट आनी चाहिए, तो सवाल सही है, वरना गलत कर रहे हैं हम। तो दोनों में सेम आ रहा है तो उससे दोबारा से कॉमन ले लेंगे एक्स प्लस ग्यारह को, तो यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा माइनस के चार। एक तरह से दो हमारे गुणनखंड होके आ गए, एक्स प्लस ग्यारह एक्स माइनस चार बराबर जीरो। अब इनको दोनों को अलग अलग जीरो के बराबर रख देंगे। एक्स प्लस ग्यारह बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो माइनस ग्यारह, एक्स बराबर माइनस के ग्यारह। एक उत्तर हमारा आ गया ये, ठीक। दूसरा इसे रखेंगे एक्स माइनस चार बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो प्लस चार, एक्स बराबर चार। एक उत्तर आ गया हमारा ये। ये दो हमारे उत्तर आ गए। अब मैं इसकी जांच बता रहा हूँ, मैं हर सवाल की जांच नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है फिर, इसलिए मैं इसी की जांच बता रहा हूँ, एक आध की और बता दूंगा बीच में। जांच करने के लिए हमारे दो पक्ष होते हैं, एक एल एच एस एक आर एच एस। ये पूरी एल एच एस है, ये पूरी आर एच एस है। आर एच एस में तो किसी का मान नहीं रखना, चवालीस ही आएगा। आर एल एच एस में मान रखेंगे एक एक करके दोनों। तो पहले हम करते हैं एक्स बराबर माइनस ग्यारह के लिए, एक्स बराबर माइनस ग्यारह के लिए एल एच एस कितनी है हमारी, वो लिख लो पहले, एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स है। एक्स का मान रख देंगे माइनस के ग्यारह की घात दो प्लस सात, और इनके बीच गुणा का निशान माना जाएगा। ग्यारह का स्क्वायर और माइनस का स्क्वायर हमेशा प्लस हो जाता है, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, ये प्लस और माइनस माइनस हो गए ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ये घटा के बचेंगे चवालीस। और आर एच एस भी कितनी है हमारी इसमें चवालीस, तो एल एच एस बराबर हो गई हमारी आर एच एस। कौन से के लिए, ग्यारह के लिए, इस वाले उत्तर के लिए हो गई। अब एक्स बराबर चार के लिए करेंगे। एक्स बराबर चार के लिए पहले एल एच एस लिखेंगे, कितना है एल एच एस हमारा एक्स की घात दो प्लस सात एक्स, एक्स का मान कितना है हमारा चार प्लस सात गुणा चार, यानी कि चार चौक सोलह प्लस सात चौक अट्ठाईस, ये हो गया चवालीस। आर एच एस देखेंगे, आर एच एस कितना है हमारा चवालीस, तो एल एच एस बराबर हो गया हमारा आर एच एस, अतः उत्तर सही है। दोनों जब हमारे पक्ष बराबर आ जाते हैं तो हमारा उत्तर सही हो जाता है। ठीक है जी, तो सवाल समझ में आया आपको। ऐसे मैं आपको आठ सवाल बताऊंगा तो अंत तक आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएंगे, बस वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब चलते हैं सवाल नंबर दो की तरफ।
सवाल नंबर दो है चार वाई की घात दो प्लस के ग्यारह वाई प्लस के तीन। तो सबसे पहले इधर पक्षांतर कर लो, क्योंकि जो हमारा सवाल जो मैंने बताया था किस तरीके का होना चाहिए, वो होना चाहिए हमारा पहले दो घात वाला पद, फिर एक घात वाला, फिर अचर पद और बराबर जीरो। ठीक है, तो हमने इधर पक्षांतर किया तो इनके चिन्ह बदल गए। इसके बाद मैंने क्या बताया, सबसे पहले शुरू वाली संख्या और बाद वाली संख्या के चिन्हों को मिलाओ, तो प्लस और माइनस लग गया माइनस, एक गुणा का लगा लो। इसके सामने हम बीच वाली संख्या लिख देंगे चिन्ह हटा के, और इसके सामने इन दोनों की गुणा करके लिखेंगे। देखो तीन चौक बारह। इसके बाद थोड़ा दिमाग से सोचने का काम है, हमें ऐसी दो संख्याएं सोचनी है जो गुणा करके बारह आ जाए और घटा के आए ग्यारह, तो वो होंगी हमारी बारह एकम बारह। बच्चे अक्सर ऐसी संख्या सोच नहीं पाते हैं। बारह माइनस एक, देखिए बारह में से एक घटाया ग्यारह बच गया, ये वाली कंडीशन फुलफिल हो गई, और बारह और एक की गुणा कर दी तो बारह आ गया, ये वाली कंडीशन भी फुलफिल हो गई। तो इस बारह की जगह लिख देंगे बारह माइनस एक, ग्यारह की जगह, तो ये हो जाएगा चार वाई की घात दो माइनस बारह माइनस एक वाई और माइनस के तीन बराबर के जीरो। तो इसकी गुणा कर देंगे दोनों में, माइनस की भी साथ में गुणा करेंगे, ध्यान देंगे चिन्ह बदला जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस के बारह वाई, ये माइनस और माइनस प्लस के एक वाई, एक को लिखेंगे नहीं तो वाई माइनस तीन बराबर जीरो। इन दोनों में से कॉमन लेंगे चार वाई, इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं तो एक आएगा, तो चार वाई कॉमन वाई माइनस तीन, इन दोनों में से एक कॉमन वाई माइनस तीन बराबर जीरो। तो दोनों देखो फैक्टर सेम हो गए, वाई माइनस तीन वाई माइनस तीन, इसे दोबारा से कॉमन ले लो तो यहाँ बच जाएगा चार वाई प्लस एक बराबर जीरो। अब इन्हें अलग अलग जीरो के बराबर लिख दो, वाई माइनस तीन बराबर जीरो, वाई बराबर जीरो प्लस तीन, तो वाई बराबर आ गया तीन। दूसरा है चार वाई प्लस एक बराबर जीरो, चार वाई बराबर ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, वाई बराबर माइनस एक बटे चार। ये हमारे आ गए उत्तर। मैं जांच करके नहीं दिखा रहा हूँ और मेनली पेपर में जांच करने के लिए आता भी नहीं, आपको समीकरण हल करना आना चाहिए। अब चलते हैं सवाल नंबर तीन की तरफ। नौ एक्स की घात दो माइनस के तीन एक्स माइनस के दो बराबर जीरो। तो इसमें पहले से ही हमारा समीकरण सही रूप में बना हुआ है, हमें पक्षांतर करने की जरूरत नहीं है। सीधे सीधे क्या करना है, सबसे पहले शुरू वाली और आखिरी वाले का चिन्ह मिलाओ। देखो प्लस और माइनस आ जाएगा माइनस, और एक गुणा का लगाओ, इसके सामने लिखेंगे बीच वाली संख्या तीन और गुणा के सामने इन दोनों की गुणा करके नौ दूनी अठारह। अब ऐसी दो संख्याएं सोचनी है हमें जो गुणा करके अठारह आ जाए और घटा के तीन आ जाए। तो अठारह देखिए छः और तीन की गुणा करके आता है और नौ और दो की गुणा करके भी आता है। तो नौ और दो की गुणा से तो ये दोनों कंडीशन फुलफिल नहीं होंगी हमारी, छः और तीन की गुणा से हो जाएंगी। देखो छः गुणा तीन अठारह हो गया और छः माइनस तीन तो तीन भी बच गया। तो हम इस वाली चीज़ को यहाँ तीन की जगह लिख देंगे। तो हम लिखेंगे नौ एक्स की घात दो माइनस छः माइनस तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो। इसकी गुणा करेंगे माइनस की और साथ में एक्स की भी, तो नौ एक्स की घात दो माइनस के छः एक्स और माइनस माइनस प्लस के तीन एक्स माइनस दो बराबर जीरो। इन दोनों में से तीन एक्स कॉमन, इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं है तो एक तो ज़रूर आएगा। यहाँ से तीन एक्स कॉमन तो बचेगा तीन एक्स माइनस दो, इन दोनों में से एक कॉमन तो तीन एक्स माइनस दो। दोनों ब्रैकेट्स में सेम आ रहा है, इसे फिर दोबारा से कॉमन ले लो तो यहाँ बच जाएगा तीन एक्स प्लस वन। अब इन दोनों को अलग अलग जीरो के बराबर लिख दो तो तीन एक्स बराबर आ जाएगा दो और एक्स बराबर आ जाएगा दो बटे तीन। इसी तरह से तीन एक्स प्लस एक बराबर जीरो, तीन एक्स बराबर माइनस एक, एक्स बराबर माइनस के एक बटे तीन। ये दो आ गए हमारे इसके उत्तर। ये इसके हमारे हल हुए हैं समीकरण, इसे मूल भी कहते हैं। समीकरण के मूल ज्ञात करो भी आ सकता है पेपर में, तो ये समीकरण के हल ही उसके मूल होते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर चार, चार एक्स की घात दो माइनस के बीस एक्स प्लस के पच्चीस बराबर जीरो। तो सबसे पहले देखिए समीकरण हमारा सही रूप में बना हुआ है, पहले दो घात वाला है, फिर एक घात वाला है, फिर अचर पद है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों चिन्हों को मिला के देखेंगे। देखिए ये भी प्लस का, ये भी प्लस का, तो प्लस का निशान आएगा, इसके सामने लिख देंगे हम बीच वाली संख्या बीस। गुणा के सामने इन दोनों गुणा करेंगे पच्चीस चौका सौ। अब ऐसी दो संख्याएं सोचनी है जो गुणा करके सौ आ जाएं, जोड़ के बीस आ जाएं। बहुत आसान है सोचना। देखिए दस गुणा दस और दस प्लस दस, दोनों कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होनी चाहिए दो संख्याओं से। ऐसा नहीं है कि ये तो सेटिस्फाई हो रही, ये नहीं हो रही, या ये हो रही है, ये नहीं हो रही। दोनों कंडीशन जब सेटिस्फाई हो जाती है उन दोनों संख्या को चूज़ करके हम इसकी जगह लिख देते हैं। तो चार एक्स की घात दो माइनस बीस की जगह दस प्लस दस एक्स और प्लस के पच्चीस बराबर जीरो। गुणा करेंगे एक्स की और माइनस की भी करेंगे तो चार एक्स की घात दो माइनस के दस एक्स ये हो जाएगा और माइनस के दस एक्स ये, क्योंकि दोनों प्लस के दोनों माइनस हो जाएंगे, प्लस पच्चीस बराबर जीरो। दोनों में से दो एक्स कॉमन, इन दोनों में से पाँच कॉमन, तो दो एक्स कॉमन दो एक्स माइनस पाँच, इन दोनों में से पाँच कॉमन दो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो। दोनों ब्रैकेट्स में सेम आ रहा है, मतलब हम सही कर रहे हैं सवाल। इन दोनों को दोबारा कॉमन ले लो तो दो एक्स माइनस पाँच कॉमन, तो दो एक्स माइनस पाँच ही बचा, मतलब दोनों उत्तर हमारे सेम आएंगे। तो ये आ जाएगा दो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, एक्स बराबर पाँच बटे दो। सीधे पक्षांतर कर दिया मैंने एक बार में ही। ऐसे यहाँ पर दो एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो, तो ये भी आ जाएगा एक्स बराबर पाँच बटे दो। तो एक तरह से दोनों उत्तर हमारे सेम इसमें आ गए हैं। ठीक है, अब करते हैं सवाल नंबर पाँच। सवाल नंबर पाँच है हमारा दो एक्स प्लस चार बटे एक्स बराबर नौ। तो इस सवाल में तो वर्ग समीकरण बिल्कुल ही नहीं दे रखा, इसमें तो हमें बनाना भी पड़ेगा, पक्षांतर भी करना पड़ेगा। वैसे है ये वर्ग समीकरण, जब इसका एलसीएम लेंगे जब हमें पता चलेगा। वैसे देखने से लग रहा है कि ये एक रेखीय समीकरण है क्योंकि इसमें x की घात एक है, पर एक नहीं है, इसमें घात है दो। कैसे पता चलेगी? इसके नीचे एक रखेंगे, इसका एलसीएम आ जाएगा नौ, बराबर के नौ ऐसे ही रहेगा, ऐसे आ जाएगा।
एक से भाग करेंगे एक्स बार, एक्स की गुणा करेंगे तो दो एक्स की घात दो। एलसीएम लेके हल करना आपको आता होगा भिन्नों को। प्लस एक्स से जब एक्स में भाग करेंगे तो एक बार जाएगा और एक चौका हो गया चार। तो ये बन गया हमारा। अभी पूरी तरह से नहीं बना है, इसकी गुणा कर देंगे इसमें तो ये हो जाएगा दो एक्स की घात दो प्लस चार बराबर नौ एक्स, नौ की गुणा एक्स में एक्स। इसे पक्षांतर करके ले आएंगे तो दो एक्स की घात दो प्लस चार माइनस के नौ एक्स बराबर हो गया जीरो। अभी भी सही रूप में नहीं बना है क्योंकि मैंने बताया था पहले दो घात वाला पद होना चाहिए, फिर एक घात वाला, फिर अचर पद, फिर बराबर जीरो। अब ये सही रूप में हमारी समीकरण बन गई है। यहाँ से यहाँ तक आने में इसका चिन्ह चेंज मत कर देना। चिन्ह चेंज जब ही चेंज होता है जब बराबर के इस तरफ या उस तरफ जाती है, तो केवल यहाँ से यहाँ तक हमारा हुआ है, इसलिए चिन्ह चेंज नहीं होगा। इसके गुणनखंड अब इसी की तरह करेंगे। सबसे पहले इन दोनों चिन्हों को मिला के देखो, प्लस और प्लस हो गया प्लस, इसके सामने लिख देंगे हम नौ और गुणा के सामने कितना लिखेंगे जी, चार दूनी आठ। अब ऐसी दो संख्याएं सोचिए जो गुणा करके आठ आ जाए और जोड़ के नौ आ जाए, तो वो दो संख्याएं हमारी आठ एकम आठ ही हैं और कोई सी भी नहीं है। आठ में एक जोड़ा नौ हो गया, आठ के एक में गुणा आठ आ गई, तो इस नौ की जगह ये लिख देंगे। तो ये बन गई दो एक्स की घात दो माइनस आठ प्लस एक एक्स प्लस चार बराबर जीरो। एक्स की गुणा करो इसमें, दो एक्स की घात दो माइनस आठ एक्स माइनस एक एक्स आएगा तो एक्स लिखेंगे, प्लस चार बराबर जीरो। इन दोनों में से दो एक्स कॉमन, यहाँ से एक कॉमन, तो दो एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस चार। इन दोनों में से एक कॉमन तो यहाँ भी एक्स माइनस चार बराबर जीरो। दोनों में से कॉमन ले लो एक्स माइनस चार और यहाँ बच जाएगा दो एक्स माइनस एक। अलग अलग जीरो के बराबर रख दो, एक्स माइनस चार बराबर जीरो तो एक्स बराबर चार आ गया। दो एक्स माइनस एक बराबर जीरो, एक्स बराबर आ जाएगा एक बटे दो। ये दो आ गए हमारे उत्तर। ठीक है, अब चलते हैं सवाल नंबर पाँच की तरफ। पाँच की हो गया है छठे की तरफ। सवाल नंबर छः हमारा थोड़ा अलग है, ये चार घात वाला सवाल है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, गौर से सुनिएगा। जिस समीकरण में चर पद की जितनी घात होती हैं उसमें x के उतने ही मान निकल के आते हैं। जैसे अभी तक जो सवाल किए थे उसमें दो दो घात थी तो उसका मान कितने आए, दो दो उत्तर आए थे सब में। इसमें चार घात है मतलब इसमें चार उत्तर आएंगे। कैसे आएंगे अब आप उसे देखिए। सबसे पहले इसे इसी तरीके से हल करेंगे और कुछ भी नहीं करना है। प्लस और प्लस मिला के प्लस का निशान लगा लो, इसके सामने लिख दो तेरह और गुणा के सामने लिख दो जी छत्तीस और यहाँ एक माना जाएगा यानी कि छत्तीस एकम छत्तीस। ऐसी दो संख्याएं सोच लीजिए अब जो गुणा करके छत्तीस आ जाएं और जोड़ के तेरह आ जाएं तो ये हो जाएंगी नौ प्लस चार और नौ माइनस और नौ गुणा चार।
इसे यहाँ तेरह की जगह लिख दो, x की घात चार माइनस नौ प्लस चार इंटू एक्स की घात दो प्लस छत्तीस बराबर के इसमें जीरो भी हमें दे रखी होगी जब ये हमारा समीकरण है। गुणा करेंगे इसकी और माइनस की भी, तो दोनों ही माइनस के हो जाएंगे। ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा बराबर के जीरो। इन दोनों में से कॉमन देखिए क्या आ रहा है, कॉमन लेने पर ध्यान देना, इन दोनों में से कॉमन आ रहा है एक्स की घात दो और अंदर क्या बचेगा एक्स की घात दो माइनस नौ, और बाद के दो में से कॉमन आ रहा है चार और माइनस शुरू में लग रहा है तो माइनस ही कॉमन लेते हैं और अंदर वाली संख्या का चिन्ह बदल देते हैं। तो दोनों ब्रैकेट्स में सेम आ रहा है हमारा। देखिए अब क्या करेंगे हम, इसमें दोनों में से x की घात दो माइनस नौ आ गया कॉमन और फिर यहाँ क्या बचेगा x की घात दो माइनस चार बराबर जीरो। अब यहाँ विशेष ध्यान देना है आपको, देखिए कैसे करेंगे। इन दोनों को अलग अलग जीरो के बराबर रखेंगे, x की घात दो माइनस नौ बराबर जीरो, तो x की घात दो बराबर पक्षांतर करके प्लस हो जाएगा, नौ आ जाएगा। अब मैंने आपको बताया था इससे पहले वाली वीडियो में, जब भी दो घात हटाते हैं यहाँ पर वर्गमूल का निशान लगता है और साथ में प्लस माइनस भी चलता है, ये आपको याद रखना है। तो ये हो जाएगा हमारा प्लस माइनस तीन, यानी कि दो उत्तर आ गए, एक तीन और एक माइनस तीन, क्योंकि नौ का वर्गमूल तीन होता है। ऐसे ये वाला है x की घात दो माइनस चार बराबर जीरो, तो x की घात दो बराबर चार हो जाएगा और x बराबर प्लस माइनस वर्गमूल चार, ये हटाया ये लगाया, इसका आ गया प्लस माइनस दो, यानी कि दो और कॉमा माइनस दो, तो चार उत्तर आ गए कि नहीं आ गए हमारे, ठीक है जी। तो x के हमारे चार उत्तर आ गए, तीन माइनस तीन, दो कॉमा माइनस दो। दो जांच में करके बता दे रहा हूँ, बाकी दो आप, आप कर लेना। तो जांच करते हैं पहले इसकी, हम x के पहले वाले दोनों मानों के लिए कर लेते हैं, x बराबर तीन के लिए, ठीक है, x बराबर तीन के लिए जांच करते हैं। तो पहले एल एच एस लिखते हैं, एल एच एस कितनी है इसकी, ये पूरी एल एच एस है, जीरो आना चाहिए। एल एच एस है एक्स की घात चार माइनस तेरह एक्स की घात दो प्लस छत्तीस, यहाँ तीन रखेंगे, तीन की घात चार माइनस तेरह गुणा तीन की घात दो प्लस छत्तीस, तीन की घात चार आ गया इक्यासी और ये तेरह गुणा तीन की घात दो नौ और प्लस छत्तीस, ये दोनों प्लस प्लस की संख्या इन दोनों को जोड़ दो तो ये होगी हमारी एक सौ सत्रह और तेरह निम्मा भी होते हैं एक सौ सत्रह, ये दोनों कट के कितनी आ गई जीरो, और आर एच एस भी कितनी है हमारी इसमें जीरो, तो एल एच एस बराबर हो गई हमारी आर एच एस, यानी कि तीन वाले मान के लिए तो ये हमारा हो गया। अब माइनस तीन के लिए रख के देखते हैं, x बराबर माइनस तीन के लिए सेम वही करेंगे, एल एच एस लिखेंगे पहले कितनी है, एक्स की घात चार माइनस के तेरह एक्स की घात दो प्लस छत्तीस, एक्स का मान रखेंगे माइनस के तीन की घात चार माइनस तेरह गुणा माइनस के तीन की घात दो प्लस छत्तीस। अब देखिए जब भी माइनस की घात सम संख्या होती है तो उत्तर प्लस में आता है, चाहे वो दो हो, चार हो, छः हो या आठ हो। तो इन दोनों में ही सम संख्या है माइनस की घात की, तो प्लस में ही आएगा। ये आएगा इक्यासी, ये वाला माइनस तो ऐसे ही रहेगा, ये वाला आ जाएगा नौ। तो इसमें पहले की तरह ही बन गया, देखो प्लस प्लस वाले दोनों जोड़ दिए एक सौ सत्रह और माइनस वाले भी एक सौ सत्रह कट के आ जाएंगे जीरो। आर एच एस भी कितनी है हमारी इसमें जीरो। तो इन दोनों माने के लिए हमारा ये सत्य हो गया है। ऐसी दो के मान के लिए आप निकाल के देखेंगे तो भी ये सत्य आ जाएगा। तो चार घात वाला सवाल है, चार उत्तर इसके आए हैं। अब चलते हैं सवाल नंबर सात की तरफ और आठ, ये आज के लास्ट सवाल है। सवाल नंबर सात है सोलह एक्स की घात दो प्लस चौबीस एक्स प्लस नौ बराबर जीरो। ये आप सवाल खुद कर लेना, ये आपके लिए होमवर्क समझ लीजिए, क्योंकि ये ऐसा ही सवाल है। देखिए मैं यहाँ पर लिख के फिर भी बता देता हूँ थोड़ा सा। एक तो प्लस का निशान आएगा, एक गुणा का आएगा, प्लस के सामने लिखा जाएगा चौबीस, गुणा के सामने लिखा जाएगा सोलह और निम्मा एक सौ चौवालीस। ऐसी दो संख्याएं जो गुणा करके एक सौ चौवालीस आ जाएं और जोड़ के चौबीस आए, बारह और बारह होंगी देखिए, और आपको इसकी जगह लिख देना है बस ये संख्या है और हल कर देना कॉमन लेके, दो उत्तर निकल के आ जाएंगे। आठवें सवाल को बताता हूँ। देखिए थोड़ा अलग सवाल दिख रहा है आपको। ये द्विघात समीकरण हमें पहले बनानी है, यानी कि वर्ग समीकरण पहले बनानी है, फिर उसे हल भी करना है। अगर यहाँ पर ये तीन ना दिया होता, ध्यान से सुनना, अगर ये तीन ना दिया होता तो एक एक करके दोनों को जीरो के बराबर रख देते, उत्तर आ जाता। ऐसी तो हम निकाल के ला रहे हैं अभी तक। लास्ट में ये दो समीकरण, दो गुणनखंडी तो बन के आ जाते हैं हमारे। इसमें पहले से बने बनाए हमें दे रखे हैं, पर साथ में तीन जरूर दे दिया है, तो तीन देने से हम इसे जीरो के बराबर नहीं रख सकते। पहले दोनों की गुणा करेंगे, गुणा करेंगे पहले इसकी, तो इसकी इसमें करेंगे तो आ जाएगा दो एक्स की घात दो, इसमें करेंगे तो आ जाएगा छः एक्स, इसकी काम खत्म हो गया, दोनों में हो गई। एक को पकड़ेंगे, इसमें करेंगे तो एक एक्स, एक को लिखते नहीं है एक्स, और इसमें करेंगे तो तीन, और प्लस के तीन है ही बराबर जीरो। अब इन दोनों को जोड़ देंगे और इन दोनों को भी जोड़ देंगे क्योंकि सजातीय पद है। तो दो एक्स की घात दो प्लस सात एक्स प्लस छः बराबर जीरो। तो अब ये बन गई हमारी वर्ग समीकरण। अब हम इसे हल कर लेंगे। तो वैसे ही हल करेंगे, देखो प्लस का निशान आएगा, प्लस प्लस और प्लस ही है, इसके सामने लिखेंगे हम कितना, बीच वाली संख्या सात, और गुणा के सामने कितना लिख देंगे जी, छः दूनी बारह। अब ऐसी दो संख्याएं सोच लीजिए फटाफट से जो गुणा करके बारह आ जाएं और जोड़ के हमारी सात आ जाएं। तो देखिए चार तिया बारह होते हैं और चार और तीन सात होते हैं, चार प्लस तीन चार गुणा तीन, तो यहाँ इसकी जगह लिख दीजिए दो एक्स की घात दो प्लस चार प्लस तीन एक्स प्लस छः बराबर जीरो। इसकी गुणा करो एक्स की दोनों में, प्लस का ही सवाल है तो माइनस तो है ही नहीं इसमें, तो आसानी से हल हो जाएगा।
प्लस छः बराबर जीरो। अब क्या करेंगे, देखिए शुरू वाली दो में से दो एक्स कॉमन आ रहा है और बाद वाली दो में से तीन, तो दो एक्स कॉमन, यहाँ बचेगा एक्स प्लस दो, यहाँ से तीन कॉमन और यहाँ भी बचेगा एक्स प्लस दो। तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ से एक्स प्लस दो दोबारा से कॉमन आ रहा है और यहाँ बच जाएगा दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो। दोनों को अलग अलग जीरो के बराबर रखने पर x बराबर आ जाएगा माइनस के दो और इसे रखेंगे जीरो के बराबर तो पहले तीन इधर जाके हो जाएगा माइनस का और फिर दो आ जाएगा इसके बटे में, x बराबर माइनस के तीन बटे दो। तो ये दो आ गए हमारे उत्तर। चलिए मैं इसकी जांच भी बता देता हूँ क्योंकि मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड में ये जगह खाली रह गई है, मैंने यहाँ पर सवाल नहीं बताया है, तो मैं यहाँ पर आपको इसकी जांच बता देता हूँ। इसी सवाल की ये जांच है, ध्यान से देखिएगा। तो जांच कर रहे हैं, पहले किसके लिए हम करेंगे जांच, पहले हम जांच करेंगे इसमें x बराबर माइनस के दो के लिए। दो उत्तर आए ना, तो x बराबर माइनस के दो के लिए। ठीक, उतारेंगे पहले इसकी left hand side. Left hand side है इसकी दो एक्स प्लस एक, दो ओ एक्स प्लस तीन और प्लस के तीन, ये पूरी लेफ्ट हैंड साइड है। राइट हैंड साइड जीरो है, मतलब ये जीरो आनी चाहिए। तो यहाँ पर x का मान कितना लेंगे, माइनस के दो, तो यहाँ बड़ा ब्रैकेट यूज़ कर लेंगे क्योंकि अंदर हम छोटा ब्रैकेट लगाएंगे x के मान के लिए, प्लस एक, यहाँ मान रख दिया। यहाँ रखेंगे तो माइनस के दो प्लस तीन, ये प्लस तीन एज it is रहेगा। गुणा करेंगे तो ये आ गया माइनस के चार प्लस एक, और ये तीन में से दो गया तो एक ही बचेगा, प्लस तीन। तो ये माइनस के तीन की एक में गुणा करेंगे, देखिए माइनस तीन आ जाएगा, और ये प्लस तीन ये वाला है ही, और तीन में से तीन के कितने बचे, जीरो, और आर एच एस भी कितनी है हमारी इसमें इसकी जीरो, तो एल एच एस आ गई हमारी आर एच एस के बराबर। कौन से मान के लिए, इसके लिए। अब दूसरे के लिए निकाल लेते हैं। दूसरा मान है हमारा x बराबर माइनस के तीन बटे दो के लिए। दोबारा से एल एच एस निकालेंगे, उतारेंगे, वो है हमारी दो एक्स प्लस एक, ये लिख रही है, और एक्स प्लस तीन और प्लस के तीन। यहाँ एक्स का मान रखेंगे, इस बार बटे में है, ब्रैकेट लगा लो बड़ा, दो गुणा माइनस के तीन बटे दो प्लस एक, और यहाँ रखेंगे माइनस के तीन बटे दो प्लस तीन और प्लस के तीन। एलसीएम लेके हल करेंगे, यहाँ से देखिए दो से दो कट गया, ठीक, तो यहाँ कितना आ गया माइनस के तीन प्लस का एक, यानी कि माइनस के दो। ध्यान से देखिएगा, यहाँ तो केवल माइनस के दो बचा, यहाँ पे हम ले लेंगे एलसीएम इसका, दो आ जाएगा, दो एकम दो तो यहाँ माइनस तीन और एक दूनी दो, दो तिया छः, ये प्लस के तीन ऐसे ही रहेगा। इस दो से ये दो कट गया क्योंकि ये गुणा में है, तो ये बचा हमारा माइनस, तो ये बचा बाहर, और ये हो गया हमारा छः में से तीन गया तीन, और प्लस के तीन ये है ही, तीन में से तीन का कितना बचा जीरो, जीरो आ गया। और आर एच एस भी कितनी है हमारी इसमें, इसकी जीरो, तो इसकी भी एल एच एस बराबर आ गई आर एच एस के, अतः उत्तर सही है। समझ में आया ना आपके? मैं दोबारा बता देता हूँ। देखिए two x plus one plus और ब्रैकेट में एक्स प्लस थ्री बराबर थ्री है। एक्स का ये वाला मान हमने यहाँ रखा है, यहाँ भी रखा है, ये एक भिन्न बन गई, इसे एल से लेके हल किया है और ये आया हमारा तीन बटे दो, और इसे देखिए यहाँ सीधे कट गया है, माइनस के तीन प्लस एक, ये माइनस के दो आया। नीचे वाली संख्या ऊपर वाली संख्या कट जाती है, जब बीच में कोई निशान है तो गुणा का हम मानते हैं, तो यहाँ माइनस ये बचा और ये तीन बचा, ये माइनस के तीन ये प्लस के तीन चलता ही रहेगा, कितना आ जाएगा जीरो। राइट हैंड साइड भी हमारे इसमें है जीरो। तो इसके दो उत्तर जो आ गए वो दोनों उत्तर सही हैं। तो आज की वीडियो में हमने आपको वर्ग समीकरण जो मध्यपद गुणनखंड से हल होते हैं उन्हें हल करना सिखाया है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट करके बताइए अगर आपको अभी भी कोई दिक्कत हो सवालों में। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर रोज़ाना ऐसी वीडियो अपलोड होती रहती हैं। आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।